इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं chronic Renal failure के बारे में, जिसे chronic kidney disease भी कहा जाता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं renal failure. तो renal failure हम किसे कहेंगे कि जो हमारी किडनीज है उसका मेन फंक्शन होता है एक्सक्रीटरी फंक्शन। और एक्सक्रीटरी फंक्शन में क्या कहता करता है, वो कैसे करता है, तो वो हमारी किडनी में एक जी एफ आर होता है। मतलब क्या होता है कि ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट। जो हमारी किडनीज है वो एक यूनिट में कितना फिल्ट्रेट ब्लड को फिल्ट्रेट करके यूरिन फॉर्मेशन करता है, उसको हम कहते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट। और एक ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट होता है वो नॉर्मली कितना होता है, एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट होता है। मतलब क्या होता है कि दोनों किडनीज में से एक सौ पच्चीस एम एल जो यूरिन फॉर्मेशन होता है उसे हम कहते हैं ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट। तो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन कैसे होता है किडनी में, तो हमारी किडनी हम देखते हैं तो किडनी हमारी हमारी किडनी में कई सारे पिरामिड्स होते हैं। हमारी किडनी पेरेन्काइमा में वो पेरेंट जो रीनल पिरामिड है वो रीनल पिरामिड का जो स्मॉल स्ट्रक्चर होता है उसे हम कहते हैं नेफ्रॉन्स। और जो यूरिन फॉर्मेशन होता है वो नेफ्रॉन्स के बाउमैन कैप्सूल में वो यूरिन फॉर्मेशन होता है। तो वहाँ से यूरिन फॉर्मेशन होके कहाँ पर आता है, कलेक्टिंग ट्यूब में, और बहुत सारे कलेक्टिंग ट्यूब मिलके यूरेटर में जाते हैं। और यहाँ पर यूरे किडनी में से यूरिन कहाँ पर जाता है, यूरेटर में जाता है। तो हम अब अब देखते हैं कि जो जी एफ आर की जो हमारी chronic kidney disease है उसके हम डेफिनेशन कैसे कह सकते हैं। तो जो हमारा जो जी एफ आर था एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट, वो डिक्रीज़ होकर जब साठ एम एल पर मिनट हो जाता है तो उस कंडीशन को हम कहते हैं chronic kidney disease हम कह सकते हैं। उसके अलावा भी दो डेफिनेशन है लेकिन हम उस पर नहीं जाएंगे। उसके बाद हम stages देख लेते हैं। तो जो chronic kidney disease है उसके stages कौन कौन से हैं। तो सबसे पहले क्या होता है, जो एक सौ पच्चीस एम एल पर मिनट होता है हमारा जो ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट, वो जब क्या होता है कि जो उस नब्बे एम एल पर मिनट से ज़्यादा होता है तो उस उस कंडीशन को हम कहेंगे नॉर्मल किडनी, या फिर इसमें कोई डिफॉर्मिटीज़ नहीं है। लेकिन जब हमारा जी एफ आर कहाँ पर होता है, साठ से अस्सी के बीच में होता है, तो उसे हम कहेंगे माइल्ड क्रोनिक डिजीज़ या फिर माइल्ड chronic kidney disease कहेंगे। उसके बाद क्या होता है, तीस से साठ एम एल के बीच में होता है तो उसे मॉडरेट कहेंगे, पंद्रह से तीस के बीच होगा तो उसे हम सीवियर कहेंगे, और जो पंद्रह एम एल से भी डिक्रीज़ हो जाए तो उसे हम कहेंगे सीवियर किडनी फेलियर भी हम कह सकते हैं। इसके बाद हम कोजेज़ पे आते हैं। तो जो chronic kidney disease है उसके कौन कौन से कोजेज़ होते हैं, तो इसके कोजेज़ मेनली दो टाइप में डिवाइडेड होते हैं। एक तो होता है ग्लोमेरुलर pathology की वजह से और वो एक होता है ट्यूबुल ट्यूबुलो इंटेस्टिनल pathology की वजह से। जो ग्लोमेरुलर फिल्टर जो ग्लोमेरुलर pathology है उसमें क्या होता है कि जो हमारी ग्लोमेरुलर कैप्सूल्स हैं नेफ्रॉन्स की, जो हमने आगे देखा था कि एक एक बाउमैन कैप्सूल्स है, जो बाउमैन कैप्सूल में किसी भी टाइप की pathology होती है तो उसका एक उसकी pathology होती है, तो इसकी वजह से जो kidney disease होता है उसे हम कहते हैं ग्लोमेरुलर pathology. और ट्यूबुलो इंटेस्टिनल का मतलब होता है क्या होता है कि, कि जो किडनी में कई सारे ट्यूब्यूल्स होते हैं उसमें किसी भी टाइप का pathology होता है तो उसे हम कहते हैं इंटेस्टिनल pathology. अब हम ग्लोमेरुलर pathology की बात करते हैं तो ग्लोमेरुलर pathology दो टाइप में डिवाइडेड होती है, जो उसके दो कॉजेज़ होते हैं। तो प्राइमरीली होता है वो हमारे किडनी में से ही प्रोड्यूस होता है। तो हम देखेंगे ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो गया। ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस के कई टाइप्स होते हैं, proliferative glomerulonephritis, focal glomerulonephritis, segmental glomerulonephritis, या फिर जो आईजीए होती है हमारी एंटीबॉडी उसमें नेफ्रोपैथी। मतलब क्या होता है कि ग्लोमेरुलर में आईजीए का स्कार, मतलब क्या होता है कि ब्लड में आईजीजी होता ही है हमारी एंटीबॉडी, तो वहाँ पर क्या होता है ग्लोमेरुलर ग्लोमेरुलर बाउमैन कैप्सूल में क्या होता है स्कार फॉर्मेशन कर देती है। तो ये हो गया हमारा प्राइमरी causes. अब हम बात करते हैं सेकेंडरी causes ग्लोमेरुलर pathology के। तो रोमेटिक आर्थराइटिस हो गया, पोलियो पोलीआर्थराइटिस हो गया, गाउट डिजीज़ हो गया और डायबिटीज़ हो गया हमारा। तो क्या होता है कि इन डिजीज़ के कारण क्या होता है हमारे जो ग्लोमेरुलर है, जो बाउमैन कैप्सूल है उसमें क्या होता है जो pathology बनती है और उसके क्या होता है कि हमारे जो प्रॉपर तरीके से ग्लोमेरुलर में जो फिल्ट्रेशन होता है वो होता नहीं है। इसकी वजह से क्या होता है chronic disease kidney disease होता है। इसके बाद हम बात करेंगे ट्यूबुलो इंटेस्टिनल की। तो हमारे जो किडनी है उसकी ट्यूब्स होती है, उसमें किसी भी टाइप का pathology प्रोड्यूस होती है तो वो किन किन causes की वजह से होती है। तो इन्फेक्टिव, तो इन्फेक्शन लग, लगने की वजह से हमारी जो ट्यूबुल ट्यूब किडनी के ट्यूब्स होते हैं उसमें pathology क्रिएट होती है। उसके बाद हो गया ऑब्स्ट्रक्टिव, किसी टाइप किसी भी टाइप का जो किडनी में स्टोन्स आ गया या फिर किसी भी ट्यूब्यूल्स में स्टोन है या फिर ऑब्स्ट्रक्शन है, तो इसकी वजह से क्या होता है कि जी एफ आर है वो डिक्रीज हो जाता है। उसके बाद हम बात करेंगे वास्कुलर, जो किडनी में जो कई सारे वेसल्स भी होते हैं तो उसमें स्टेनोसिस हो गया तो प्रॉपर तरीके से जो ब्लड सप्लाई है वो डिक्रीज होगी, उसकी वजह से क्या होगा जो जी एफ आर है वो डिक्रीज होगा। उसके बाद हम कंजेनाइटल भी देख सकते हैं। उसके बाद हम pathology के ऊपर आते हैं तो pathology मेनली फोर stages में डिवाइडेड है। तो सबसे पहले pathology क्या होता है कि जो पच इसके कहते हैं हम डिक्रीज रीनल रिवर्स, जो हमारा जो रीनल का फंक्शन है वो धीरे धीरे डिक्रीज़ होने लगता है। तो सबसे पहले क्या होता है जो फिफ्टी फिफ्टी परसेंट होता है, फिफ्टी परसेंट जो हमारी किडनी है वो डिस्ट्रॉय होती है, ख़राब हो चुकी है। तो और तो क्या होता है कि तो जो पचास परसेंट किडनी है वो जी एफ आर प्रोड्यूस करती है, मतलब उसके यूरिन फॉर्मेशन करती है। इस कंडीशन में क्या होता है बी यू एन नॉर्मल होता है। बी यू एन मतलब क्या होता है कि ब्लड यूरिया नाइट्रोजन होता है वो नॉर्मल होता है। और इस इस जो स्टेज है इसमें कोई ज़्यादा सिम्टम्स देखने को नहीं मिलता है। इसके बाद सेकंड स्टेज होता है रीनल इनसफिशियंसी। रीनल इनसफिशियंसी में क्या होता है जो साठ जो किडनी है वो पिचहत्तर परसेंट क्या होता है कि वो अफेक्टेड हो चुके हैं। तो इसके जो अफेक्टेड पार्ट नहीं है वो पच्चीस परसेंट किडनी क्या करती है, हमारा जी एफ आर का काम करती है। तो इसमें क्या होता है कि किडनी ज़्यादा इफेक्ट हो चुके हैं तो इसमें क्या होता है, क्रिएटिनिन हमें इंक्रीज देखने को मिलेगा और क्या होगा, पॉलीयूरिया देखने को मिलेगा। तो इसकी वजह से क्या होता है, किडनी पूरी अफेक्ट हो चुकी है। तो वहाँ पर क्या होगा, जो हमें बाउमैन कैप्सूल्स है, बाउमैन कैप्सूल है तो इस बाउमैन कैप्सूल में क्या होगा, यहाँ पर परमिएबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी और परमिएबिलिटी इंक्रीज होने की वजह से क्या होगा, जो प्रोटीन्स है वो जो प्लाज्मा प्रोटीन्स है वो भी कहाँ पर आएंगे, यूरिन में आ जाएंगे। तो यूरिन में प्लाज्मा प्रोटीन और दूसरे जो प्रोडक्ट्स है वो इंक्रीज होने की वजह से क्या होगा, पॉलीयूरिया हमें देखने को मिलेगा। इसके बाद तीसरे स्टेप stages पर जाते हैं तो उसे हम renal failure कह सकते हैं। तो renal failure में क्या होता है, जो हमारे किडनी का नाइन्टी परसेंट जो पेरेन्काइमा है वो डिस्ट्रॉय हो चुका है। तो उसकी वजह से क्या होता है, सिर्फ जो दस दस परसेंट से वो वही काम करता है। तो इसकी वजह इसके वजह से क्या हमें देखने को मिलेगा, यूरेमिया देखने को मिलेगा। यूरेमिया हम कैसे कहते हैं कि यूरेमिया में जो ब्लड यूरिन है उसके अंदर जो ज़्यादा से ज़्यादा वेस्ट प्रोडक्ट हमें देखने को मिलेगा तो उस कंडीशन को हम कहेंगे यूरेमिया। इसके बाद क्या होगा, एडिमा होगा। एडिमा क्यों होगा, क्योंकि जो प्रोडक्ट हमें यूरिन में सबसे ज़्यादा जा रहा है तो वहाँ पर क्या होगा, ए डी एच जो हमारा रेनिन एंजियोटेंसिन सिस्टम से वो एक्टिवेटेड होगा और इसके क्या होगा, ए डी एच का सिक्रीशन होगा। और ए डी एच क्या करेगा, हमारे एन ए प्लस और जो दूसरे प्रोडक्ट्स है उसे रीअब्सॉर्ब करने का काम करेंगे अपनी बॉडी में से। तो बॉडी में से जो रीअब्सॉर्ब हो रहा है तो उसकी वजह से क्या देखने को मिलेगा, टिश्यू में इडिमा देखने को मिलेगा। और जो लास्ट stages है उसे हम कहेंगे renal failure. उसमें क्या होता होता है कि जो पचानवे परसेंट होता है वो किडनी डैमेज हो चुकी है और उसमें सबसे ज़्यादा सिम्टम्स प्रोड्यूस होते हैं। तो उसके बाद हम बात करेंगे क्लिनिकल फीचर्स के बारे में। तो क्लिनिकल फीचर्स दो टाइप में डिवाइडेड होता है, प्राइमरी क्लिनिकल फीचर और सेकेंडरी क्लिनिकल फीचर। जो प्राइमरी क्लिनिकल फीचर्स है वो क्या होता है कि किडनी में से जो प्रोड्यूस होते हैं, किडनी की वजह से जो प्रोड्यूस होते हैं हम उसे हम प्राइमरी कहेंगे। और उसके बाद हम देखेंगे कि सेकेंडरी सिम्टम्स में क्या होता है, तो दूसरी सिस्टम में जो सिम्टम्स प्रोड्यूस होते हैं तो उसे हम कहेंगे सेकेंडरी सिम्टम्स। तो प्राइमरी सिम्टम्स की बात करते हैं तो प्राइमरी सिम्टम्स में क्या होगा, मेटाबॉलिक डिजीज़ हमें देखने को मिलेगा। अगर किडनी किडनी की वजह से क्या हो हमें देखने को मिलेगा, मेटाबॉलिक डिजीज़ देखने को मिलेगा। लाइक मेटाबॉलिक डिजीज़ में हम क्या करेंगे, डायबिटीज़ मेलेटिस उसका बेस्ट एग्जांपल है। तो उसमें क्या होगा, एसिड बैलेंस एसिड और एसिड बेस इम्बैलेंस होगा। तो मेटाबॉलिक डिजीज़ में क्या होगा, देखिए पूरा जो किडनी का एक्सक्रीटरी फंक्शन है वो इम्बैलेंस हो चुका है, तो इसकी वजह से क्या होगा, एसिड में एसिड बेस बैलेंस में इम्बैलेंस हो जाएगा। इसके बाद हम देखेंगे एन ए प्लस और वाटर रिटेंशन क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगा। इसके बाद हम देखेंगे यूरेमिया हमें देखने को मिलेगा। उसके बाद हमें देखेंगे एसोटेमिया हमें देखने को मिलेगा। प्राइमरी जो हमारी किडनी की जो प्रॉपर फंक्शन नहीं होने के कारण। उसके उसके बाद हम देखेंगे सेकेंडरी सिस्टमिक, जो सेकेंडरी क्लिनिकल फीचर हमें किस में देखने को मिलेगा, तो हमें रेस्पिरेटरी में हमें क्या देखने को मिलेगा, प्लूरल इफ्यूजन देखने को मिलेगा, क्योंकि हमें सबसे पहले इडीमा देख ली थी। तो उसके बाद हम देखेंगे जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है उसमें क्या कौन कौन से सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, तो उसमें हम क्या होगा, ब्लड प्रेशर हाई होगा, क्योंकि जो रिटेंशन का काम है वो भी सबसे ज़्यादा का होने लगेगा, इसकी वजह से जो ब्लड वॉल्यूम है उसको हमें इंक्रीज होगा, इसकी वजह से ब्लड प्रेशर देखने को मिलेगा, पेरिकार्डाइटिस होगा, हार्ट फेलियर होगा, जी I T में नोजिया होगा, डायरिया होगा। उसके बाद सी एन एस सिस्टम्स में क्या होगा, जो स्लीप डिजीज़ होने लगेगा, हमारी मेमोरी में इम्पेयर्ड मेमोरी हो जाएगी, इरिटेबिलिटी देखने को मिलेगी। उसके बाद क्या होगा कि स्किन पोलार दिखेगी, बोन में क्या होगा, जो बोन है वो भी इफेक्ट करेंगे, आर्थराइटिस होने लगेगा metabolic acid base imbalance imbalance की वजह से। तो जो chronic kidney disease है वो से हम diagnosis कैसे करते हैं, तो diagnosis हम इस हम देखेंगे। तो सबसे पहले जो chronic kidney disease है उसे हम यूरिन एग्जामिनेशन करके हम diagnosis कर सकते हैं। तो यूरिन एग्जामिनेशन में क्या देखेंगे, हम क्या देखने को मिलेगा, हिमेचूरिया देखने को मिलेगा, प्रोटीन यूरिया देखने को मिलेगा और ग्लाइकोसूरिया देखने को मिलेगा। तो हिमेचूरिया क्या होता है कि जब हमें ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो चुका है तो उसमें क्या होता है कि इन जो हमारे नेफ्रॉन्स है उसमें इन्फ्लेमेशन होती है, तो वहाँ पर से ब्लड हमें देखने को मिलेगा। प्रोटीन यूरिया क्या देखने को मिलता है, क्योंकि हमने आगे देख ली थी कि जो बाउमैन कैप्सूल है उसमें क्या हो गया, परमिएबिलिटी इंक्रीज हो जाएगी, इसकी वजह से प्रोटीन्स जो है ब्लड के अंदर से वो फिल्ट्रेट होके कहाँ पर आ जाएंगे, यूरिन में हो जाए आ जाएंगे। इसके साथ साथ हम देखेंगे जो डब्ल्यू बी सी इंक्रीज हुआ है, अगर डब्ल्यू बी सी इंक्रीज़ होता है तो उसमें हम देख सकते हैं कि किसी भी किडनी में किसी भी टाइप का इन्फेक्शन लगा चुका है। इंक्रीज आर बी सी हमने देख लिया, इंक्रीज क्रिएटिनिन रेशियो हो जाएगा। क्रिएटिनिन क्या होता है कि क्रिएटिनिन से हमें पता लगता है कि किडनी प्रॉपर तरीके से काम करती है या नहीं। अगर क्रिएटिनिन इंक्रीज होगा तो किडनी हमारी प्रॉपर तरीके से वर्क नहीं करती है, ऐसा हम पता लगा सकते हैं। तो उसके बाद हम बायोकेमिक एग्जामिनेशन में देखेंगे तो बायोकेमिक एग्जामिनेशन मतलब क्या होता है कि ब्लड में हम देखेंगे तो ब्लड जो टेस्ट होते हैं उसमें क्या देखेंगे कि जो यूरिया है वो इंक्रीज हो जाएगा, क्रिएटिनिन डिक्रीज हो जाएगा, हाइपर हाइपर कैल्शियम या कैल्शियम हमारे ब्लड के अंदर इंक्रीज हो जाएंगे और हाइपोग्लाइसेमिया हम देखने को मिलेगा। इसके बाद हम देखेंगे रेडियोलॉजिकल हम कैसे diagnosis कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यू एस जी करवाएंगे, इसके हम क्या पता चलता है कि किडनी की जो साइज़ है वो साइज़ हमें देखने को मिलेगा। किसी भी टाइप का क्या होता है कि उसमें किसी भी टाइप का सिस्ट या हाइड्रोसिल तो नहीं है, वो हमें यू एस जी से पता लगा सकते हैं। तो उसके बाद हम देखेंगे एक्सरे देखेंगे, तो एक्सरे में हम क्या देखें क्यों करते करवाते हैं, क्योंकि हमें पता लगता है कि किसी किडनी में किसी भी इस टाइप का स्टोन तो नहीं है। स्टोन को ऑब्जर्व करने के लिए हम करेंगे एक्सरे। उसके बाद सीटी स्कैन करेंगे फाइब्रोसिस को ऑब्जर्व करने के लिए, एम आर आई भी करेंगे, एम आर आई भी करवा सकते हैं क्योंकि क्योंकि जो रीनोवैस्कुलर डिजीज़ है वो क्या होता है कि मिनिमल जो स्मॉल अमाउंट में जो एक्सरे और यू एस जी में नहीं आता है, तो उसके लिए हम करवाएंगे एम आर आई। इसके बाद हम किडनी बायोप्सी करवाएंगे फॉर एग्जैक्ट causes हमें जानने के लिए हम बायोप्सी करवाते हैं। उसके बाद हम treatment की तरफ जाते हैं, तो treatment में हम जो causes है उन एंटी causes देखेंगे। तो अगर बी पी हाई है तो हम उसे ए सी ई इनहिबिटर देंगे। सोल्ट को रिस्ट्रिक्शन हमें पेशेंट को सलाह देंगे कि सोल्ट ना ले। उसके बाद एडिमा है तो हमें डायूरेटिक्स देंगे। मेटाबॉलिक एसिडोसिस है तो उसमें हम क्या देंगे, कैल्शियम कार्बोनेट या सोडियम कार्बोनेट हम देंगे। उसके बाद हाइपो कैल्शियमिया है तो उसमें हम क्या देंगे, क्या पेशेंट को कहेंगे कि ओरल सप्लीमेंट ले या फिर विटामिन डी की सप्लीमेंट देंगे। उसके बाद हम जो पेशेंट है उसमें हम क्या करेंगे, जनरल मैनेजमेंट रखेंगे, बी पी या फिर फूड रिस्ट्रिक्शन हम उसमें हम देंगे। तो इसकी कॉम्प्लिकेशन कौन कौन सी हो सकती है, तो ऑस्टियोपोरोसिस हो गई, ऑस्टियोस्क्लेरोसिस हो गई तो और जी ई आर डी हो गई, या फिर पेप्टिक अल्सर या फिर कॉन्स्टिपेशन, ये सब थी कॉम्प्लिकेशन। तो इस दोस्तों इस वीडियो में हमने देखा chronic kidney disease. तो chronic kidney disease हम किसे कहेंगे, जो हमारा जी एफ आर है वो साठ एम एल पर पर मिनट से डिक्रीज़ हो जाए तो इस कंडीशन को हम कहेंगे chronic kidney disease कहेंगे। तो इसके कौन कौन से कारण होते हैं तो वो हमने कारण भी देख लिए। उसके बाद हमने उसके क्या pathology देखी, उसकी क्लिनिकल फीचर्स देखे, उसके diagnosis देखे और उसकी treatment देखे। इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।